क्या कोर्ट कुछ मुद्दों पर अपनी लिमिट क्रॉस करने लगे हैं? एक कोर्ट ने कोरोना से होने वाली मौतों को नरसंहार कहा है। एक कोर्ट ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन पर मर्डर का केस होना चाहिए। एक कोर्ट ने सरकार को फटकार लगाते हुए मेडिकल व्यवस्थाओं को राम भरोसे बताया है। क्या ऐसे वक्त में जब देश एक महामारी की जद में है, लोगों ने अपनों को खोया है, लोगों में गुस्सा है, सरकार के खिलाफ लोग आवाज उठा रहे हैं, लेकिन ऐसे में क्या कोर्ट का यह काम है? इस तरह की भाषा जो कि रिकॉर्ड में है और का इस्तेमाल करना कहां तक ठीक है? क्या यह बात सीमित दायरों में नहीं कही जा सकती? क्या कोर्ट की भाषा राजनीतिक पार्टियों की भाषा से कुछ अलग लगती है? नहीं। कोर्ट का काम है लॉ ऑफ लैंड को बरकरार रखना, एक चेक और बैलेंस स्थापित करना, ना कि हेडलाइन में छपने वाली टिप्पणियां करना। बात यहीं तक नहीं रहती तो भी ठीक था, लेकिन बारह मई को एक भारतीय कोर्ट ने सारी सीमाओं को तोड़ दिया। इस कोर्ट ने एक कपल को सुरक्षा देने से इंकार कर दिया और ये कपल लिव इन में रह रहा था। कोर्ट ने कहा, और मैं कोट करता हूं, अगर हम इस तरह की सुरक्षा देते हैं तो पूरे सामाजिक ताने बाने को डिस्टर्ब करते हैं। अब कोर्ट की इस टिप्पणी पर सवाल बनता है कि कोर्ट का काम क्या मोरल पुलिसिंग का है? जी नहीं। कोर्ट का काम क्या यह तय करना है कि मोरल रूप से आप ठीक है या नहीं? जी नहीं। क्या कोर्ट का काम यह तय करना है कि क्या सामाजिक रूप से ठीक है? जी नहीं। कोर्ट का काम है सिर्फ और सिर्फ कानून के तहत काम करना, और कानून कहता है कि हर व्यक्ति को जिंदगी जीने का अधिकार है। भारतीय संविधान का आर्टिकल इक्कीस इस बात की इजाजत देता है और भारत का कोई भी कोर्ट इससे ऊपर नहीं जा सकता, चाहे वो कोर्ट के जज को पर्सनल लेवल पर morally करेक्ट लगे या ना लगे। कोर्ट को सुरक्षा देनी ही पड़ेगी, ये कोर्ट का काम है। कोई भी कोर्ट इससे इंकार नहीं कर सकती। लेकिन Punjab और चंडीगढ़ high court ने इस Live-in relationship में रह रहे कपल को लेकर जो कहा, और मैं उसको कोट करके बताता हूं पूरी बात। As a matter of fact, petitioners in the garb of filing the present petition are seeking seal of approval on their live-in relationship, which is morally and socially not acceptable. इसका सीधा सीधा मतलब है कि कोर्ट कह रहा है कि Live-in में रहने वाले कपल सुरक्षा के नाम पर साथ रहने की सहमति मांग रहे हैं, जो कि morally और socially ठीक नहीं है। मेरे हिसाब से इस पर कोई भी टिप्पणी नहीं करनी चाहिए। ये स्टेटमेंट अपने आप में बेहुदा है। बताता चलूं कि भारत में Live-in relationship legal है। मोरल और सोशल वैल्यूज ढूंढना कानून का काम नहीं है, कोर्ट का काम बिल्कुल भी नहीं है। कोर्ट का काम है कानून के तहत काम करना, कानून को लागू करवाना। कोर्ट को अंधा क्यों कहा जाता है? क्योंकि वो पक्षपात नहीं करता।